तो Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे IEX Ltd के बारे में। तो गाइस IEX Ltd में अगर देखा जाए तो स्टॉक में थोड़ा आपको संभल के रहने की ज़रूरत है, क्योंकि स्टॉक में अभी भी गिरावट आ सकती है। और कल के लेवल स्टॉक में क्या हो गए, कल क्या हो सकता है, वो भी आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। और गाइस यहाँ पर कल के लेवल को ध्यान से देखना। और गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए स्टॉक में काफ़ी कुछ चीज़ें चल रही है, बोनस को लेके बातें होती है, काफ़ी ज़्यादा बातें हमने होते हुए देखी है। और कहीं ना कहीं यहाँ पर यूएस यूक्रेन के जो यहाँ पर टेंशन चल रही है, वॉर के जो माहौल बना हुआ है, उसके कारण भी स्टॉक में कई ऐसी चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पर यहाँ पर परेशान कर रही होगी। तो गाइस यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, चुप बैठना है। अगर फ्रेश बाइंग करने की सोच रहे हो तो गाइस अभी सही समय नहीं है। तो काफ़ी कुछ बातें होगी IEX को लेकर, तो गाइस वीडियो को एंड तक देखना। और गाइस अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फोर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं IEX के ऊपर। सो गाइस यहाँ पर मैं आ गया हूँ IEX के ऊपर और देखा जाए स्टॉक का पूरा नाम क्या है, indian energy exchange Ltd stock का पूरा नाम है। और गाइस वही अगर देखें स्टॉक किस पर्टिकुलर लेवल पे ट्रेड कर रहा है, दो सौ दस रुपये पचपन पैसे पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी थी चार मार्च को। चार मार्च को स्टॉक ने क्लोजिंग दी थी दो सौ दस रुपये पचपन पैसे के प्राइस पे। स्टॉक में गिरावट हुई थी, तीन रुपये बीस पैसे तक स्टॉक के फॉल हमें देखने को मिला। अब वन पॉइंट फिफ्टी परसेंट के हिसाब से स्टॉक यहाँ पर डाउन ट्रेंड में जाता हुआ नज़र आ रहा है। वही गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक में गिरावट तो है ही है, और वही अगर देखें आगे बढ़े तो क्या स्टॉक में नज़र आएगा तो वो भी हम देख लेते हैं। सो गाइस आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कल के लेवल्स। कल के लेवल्स इंपॉर्टेंट है तो ध्यान से देखना गाइस। तो चलते हैं चार्ट के ऊपर। तो गाइस यहाँ पर मैं आ गया हूँ IEX के ऊपर। यहाँ पर अगर देखा जाए IEX के चार्ट के ऊपर आ गए हैं और यहाँ पर 15 मिनट चार्ट फ्रेम पर आज हम डिस्कस करेंगे। 15 मिनट के चार्ट फ्रेम पर डिस्कस हम करने वाले हैं। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में बिल्कुल एक सपोर्ट यहाँ पर से स्टॉक कंसोलिडेट करके ऊपर के मोमेंटम के साथ ऊपर गया था और बिल्कुल यहाँ पर से स्टॉक में एक मिला एक रजिक्शन, एक रेजिस्टेंस लेके स्टॉक इस पर्टिकुलर लेवल से नीचे की ओर आता चलेगा। और आप देख सकते हो यहाँ पर दो सौ नौ रुपये तक नीचे आया है और यहाँ से स्टॉक में फिर एक मोमेंटम आया ऊपर की ओर का और फिर से स्टॉक रिजेक्शन लेके एक रेजिस्टेंस लेके नीचे की ओर आ रहा है। तो हमें यहाँ पर रेजिस्टेंस मिल गया था और नीचे की ओर मिला था एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस सपोर्ट यहाँ पर हो गए थे कंफर्म।
तो गाइस बिल्कुल इसी के अंदर स्टॉक कर रहा है ट्रेड। अब यहाँ से ऊपर की ओर तो इससे रेजिस्टेंस मिल गया, जैसे यहाँ पे मिला तो नीचे आया था, फिर 209 के लेवल पे सपोर्ट लेके ऊपर गया तो यहाँ पर भी 209 के लेवल पे ही सपोर्ट लेगा। तो गाइस कल गिरावट पॉसिबल है और अगर कल यहाँ पर संभल के रहना मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर मार्केट यहाँ पर देखा जाए, मार्केट अगर यहाँ पर वीक ओपन होता है तो स्टॉक में नौ दो सौ नौ रुपये का अगर लेवल ब्रेक हुआ तो स्टॉक में एक फॉल हमें आराम से देखने को मिल सकता है। बट अगर सपोर्ट अगर लेता है, मार्केट अगर स्ट्रांग रहता है तो हल्की सी गिरावट के बाद स्टॉक में ऊपर की ओर का मोमेंटम आएगा और यहाँ से स्टॉक कंटिन्यू ऊपर की ओर की रैली यहाँ पर हमें देखने को मिल सकती है। तो गाइस एक सिंपल सी स्ट्रैटेजी, सिंपल सा एनालिसिस है यहाँ पर आई एक्स में। सो गाइस आई एक्स में इस चीज़ को देखने के बाद, मंडे के लेवल्स को देखने के बाद कल के, तो यहाँ पर क्या होगा, तो किस पर्टिकुलर लेवल पे आई एक्स को सपोर्ट है, कहाँ पे हम इन्वेस्ट कर सकते हैं बड़े लेवल्स पे। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं गिरावट पहले से ही स्टॉक में पॉसिबल थी। इन पर्टिकुलर लेवल्स को मैं अभी भी नहीं मैंने मिटाया है क्योंकि मेरे को पता था कि गिरावट आएगी। बिल्कुल स्टॉक में एक राइजिंग वेज जैसा पैटर्न बना और स्टॉक में फॉल हमें देखने को मिला है, कंटिन्यूसली एक गिरावट हमें देखने को मिली। इस पर्टिकुलर लेवल से हमें लगता है कि स्टॉक यहाँ से बढ़ सकता है, बट गाइस यहाँ पर डिपेंड करता है, डिपेंड करता है एक इंपॉर्टेंट लेवल पे जो है 225 का। 225 का लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं यहाँ पर बताता हूँ क्यों। 225 का लेवल मैं इसीलिए इंपॉर्टेंट मानता हूँ क्योंकि यही से स्टॉक में एक बड़ा मोमेंटम आया था, यहीं पे सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, फिर ब्रेकडाउन मिला तो यहाँ पर कंटिन्यूसली एक गिरावट है। तो मुझे लगता है कि 225 के लेवल से यहाँ पर से एक रेजिस्टेंस, एक सॉरी गाइस, एक रीटेस्ट करके स्टॉक में एक फॉल पॉसिबल है। यहाँ से एक फॉल स्टॉक में पॉसिबल है और फिर से एक सौ बयानवे तक स्टॉक आ सकता है, मुझे ऐसा लगता है। बट अगर ये यही से रिवर्सल ले लेता है, ऊपर की ओर चले जाता है, तो ऊपर की ओर का मोमेंटम पॉसिबल है। तो डिपेंड करता है क्योंकि ये जो लेवल है मैं इसे इंपॉर्टेंट लेवल मानता हूँ यहाँ पर इस लेवल को, क्योंकि यहीं पे कंसोलिडेट किया था, फिर कंसोलिडेट किया, फिर ऊपर किया, जिस पर्टिकुलर लेवल पर स्टॉक कंसोलिडेट करता है वो इंपॉर्टेंट बन जाता है। सो लेवल्स के बारे में तो डिस्कस हमने कर लिया है। वही अगर देखा जाए तो पाँच दिनों में स्टॉक सात रुपये पचपन पैसे तक बढ़ा है three point seventy two percent के हिसाब से। वही अगर देखा जाए एक महीने में पंद्रह रुपये दस पैसे तक स्टॉक गिरा है six point sixty nine percent की गिरावट के साथ, और एक महीने में पंद्रह रुपये दस पैसे तक स्टॉक गिरा है six point sixty nine percent के साथ। सिक्स मंथ में अगर देखा जाए बीस रुपये बाईस पैसे के आसपास स्टॉक यहाँ पर बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। और गाइस वही अगर देखा जाए तो यहाँ पर ten point sixty two percent stock यहाँ पर परसेंट स्टॉक गिरा है। सो गाइस यहाँ पर अगर देखें मार्केट कैप स्टॉक का क्या कहता है, eighteen point ninety one thousand crore का है market cap, P ratio six point sixty six point eighty three का है, डिविडेंड स्टॉक देता है ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी वन परसेंट का। वही अगर ओपन कहा हुआ था तो स्टॉक ओपन हुआ था दो सौ चौदह रुपये के लेवल्स पे, हाई लगाया था दो सौ पंद्रह रुपये का और लो लगाया था दो सौ नौ रुपये दस पैसे के आसपास।
सो गाइस वही अगर बात करें फिफ्टी टू वीक्स का है तीन सौ अठारह रुपये उनसठ पैसे का है, लो है अट्ठानवे रुपये जीरो दो पैसे का। और गाइस वही आगे बढ़ते हैं, रेजिस्टेंस यहाँ पर है दो सौ चौदह का, दो सौ अठारह का, दो सौ इक्कीस का है, सपोर्ट दो सौ आठ का, दो सौ पाँच का, दो सौ एक का दिख जाएगा। बट वन नाइन्टी एट के आसपास स्टॉक सपोर्ट लेंगे आने वाले कुछ दिनों में। वही अगर गाइस वही अगर बात करें यहाँ पर रेजिस्ट यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस की तो क्या है, तो यहाँ पर कभी अपसाइड की ओर है, फिर डाउन साइड की ओर, फिर अपसाइड की ओर, कुछ इस तरीके से है। वन वीक का देखा जाए तो प्लस में है three point three eight percent, वही अगर देखा जाए वन मंथ का nine point thirty one four percent ये प्लस माइनस में है। थ्री मंथ्स का seventeen point forty six percent minus में है, सिक्सटीन पॉइंट फिफ्टी परसेंट यहाँ पर माइनस में है। ईयर ऑन हाफ का वन ईयर का देखा जाए one hundred and three point ninety two percent plus में है, three hundred point eighty percent M plus में है यहाँ पर थ्री ईयर्स का। सो गाइस वही अगर देखा जाए ट्रेड वैल्यू तो एटी फोर लाख के आसपास का ट्रेड वैल्यू और ट्वेंटी सिक्स लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। और ईयर की बात कर ले यस्टरडे की तो यहाँ पर एट नाइन्टी फाइव लाख का ट्रेड वैल्यू और थर्टी लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। वन वीक के एवरेज में वन करोड़ का ट्रेड वैल्यू और थर्टी वन लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा और वन करोड़ का यहाँ पर ट्रेड वैल्यू देखने को मिलेगा मंडे के दिन वहाँ पर वन मंथ का और थर्टी सिक्स लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी देखने को मिल रहा है। वही अगर बात कर ले कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े अभी भी पॉजिटिव है, लगभग लोगों को लगता है कि सपोर्ट लेगा और एटी सेवेंटी एट परसेंट जो लोग हैं बाय के लिए इसीलिए कह रहे हैं, इलेवन परसेंट लोग है यहाँ पर सेल के लिए कह रहे हैं और वही अगर देखा जाए इलेवन परसेंट लोग जो और है होल्ड के लिए यहाँ पर कहा जा रहा है। तो गाइस होल्डिंग के लिए कहा जा रहा है, सेलिंग के लिए कहा जा रहा है और कहा जा रहा है बाइंग के लिए। रेवेन्यू अच्छे बढ़े हैं स्टॉक के, तो दो हज़ार इक्कीस में तीन सौ सत्रह करोड़, दो हज़ार बीस में दो सौ सत्तावन करोड़, दो हज़ार उन्नीस में दो सौ चौपन करोड़ के आसपास का है। नेट प्रॉफिट में अच्छा तेजी हमें देखने को मिल रही है, दो हज़ार इक्कीस में तीन दो सौ पाँच करोड़ के आसपास का यहाँ पर जो है नेट प्रॉफिट यहाँ पर देखने को मिलेगा। एफ आई की holding thirty one point zero one percent की है, डी आई की holding seventeen point sixty six percent की है, public holding fifty one point zero two percent और दस की बात कर लो zero point thirty one percent की होल्डिंग और दस की है। सो गाइस यहाँ पर ओवरऑल हमने आई एक्स को लेकर काफ़ी कुछ बातें कर ली है और गाइस यहाँ पर अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के LATEST NEWS के लिए। तो थैंक यू.